करनाल की एक नहर में एक यूवक का शव मिला है मृतक के दोनों पाउं बंधे हुए मिले हैं प्रात्मिक जाच में हत्या की आशंका जताई जा रही है फिलाल पुलिस मामले की जाच में जुट गई है आपको बता दे कि आवर्धन नहरपुल के समीप गाउं कलवेडी के नज ग्याच शव मिलने से संसनी फैल गई सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुँची पुलिस ने कड़ी मशक्कत के बाद गोता खोरों की मदद से शव को बाहर निकालने में सफलता हासिल की जाच अधिकारी ने बताया कि उन्हें कलवेडी गाउं के सरपंच ने सूचना दी थी कि कलवेडी पुल के समीप एक डेट बोडी अटकी हुई है जिसकी सूचना पर मौके पर पुलिस पहुच कर डेट बोडी को निकालने की कारवाई शुरू की उन्होंने बताया कि डेट बोडी को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम रूम भेजा जाएगा डेट बोड बोडी को निकलवाने के लिए इंतिजामात कर लिए गया है इस तरह का अभी देखने पर कुछ पता नहीं चला बागी एक बार बाहर आती है तो पर मौइना करके उसके बाद को इसके बाद को बुलाया गया है कब तक आ जाएगी ती आचा है जल्दी ही उन्हें बार बार स ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें थैन्ने वाल वेट एंटरप्राइब